कि वाइव उसको लेके हम पहुच गए ऊपर और वहां पे हमें मिले अपने पुराने पापी कौन से पुराने पापी मिले की वजाद जो भाइव क्षडी दी तो भाइव हमें इंदौर से लानीठी थी क्योंकि महुमें तो था नहीं कुछ सिस्टम इनके लिए पास होना कि पुछ कि नहीं था क्योंकि तब तक मैं physically fit हो चुका था Academy से निकलते सेंड टर्म में तो मैं बिल्कुल तो इसी में थोड़ा सा quality time बिताते हैं तो यह quality time और धीरे धीरे विताया वो भी एकाडमी से निकला, पासिंग आउट परेड होई, कंधे पे एक तारा लगा और पहुंच गए हम पल्टन. आपने सुना पिछले एपिसोड में किस तरीके से महाजन फील्ड फाइरिंग रेंज में क्या हुआ और किस तरीके से हमने गरनेट्स का डिस्पोजल किया और ये सब वगेरा वगेरा अच्छा जी, अब इसके बाद हमें बोला कि तुम जाओगे मउ, अब मउ का नाम हमने सुना था, कि वहाँ पे वायो कोर्स होता है, लेकिन कभी मतलब जाने का मौका नहीं मिला मउ, तो फिर एजुरेंट थे हमारे उस दमाने में मेजर डीडी बलोनी, जो अब उस दमाने में मोबाइल फोन तो होते नहीं थे, पर मुझे लग रहा था कि हमारे जो पुराने पापी हैं, वो सब इंफेंट्री वाले महु में खटा होंगे, तो हमने ट्रेन पकड़ी, और यूनिट का हूँगा करती थी उस वक्त, यूनिट थी उस वक्त, दोस्तों सूरत कड़वा हैं, तो हमने खटर पटर खटर पटर ट्रेन पकड़ी और किसी तरीके से पहले दिल्ली गए, फिर दिल्ली से हमने इंदौर वाली ट्रेन पकड़ी इंदौर में, इंदौर जैसी हम उतरे, वहाँ पे बस खड़ी थी आर्मी की, और आर्मी की बस में हम गए ऊपर और वहां पे हमें मिले अपने पुराने पापी कौंसे पुराने पापी मुले अमर दीप सिंग बाली और एपी सिन Higher की आनंद प्रकाष सिना अपने पुराने पापी अकाड़िमिय वाले तो बढ़े उनसे जहपी शपी यार वो सखी बात है अपने यारों दोसनों से नहीं मिले होते इतने समय और यूनिट में तो अलग से चावी होती है तो वहाँ पे सब लोगों ने फिर अपनी कहानियां सुनाई और हमने बोला कि यार देखो सुनो एक काम है हमने मज़े मारने अपने कोर्स में क्योंकि हम मिले हैं तोड़े इमोशनल टाइप के है बाली भी ऐसाई से नावी ऐसाई मैं भी ऐसाई तो हमने बोला नहीं यार दोस्तों से मिले है and we must have a party तो वहाँ पे हम लोग पढ़ाई भी करते थे कोर्स भी चल रहा था और मतलब हम लोग अपने मज़े भी करते थे अच्छा कोई भी आर्मी का कोर्स होता ना उसमें दो किसम के लोग होते है एक वो होते हैं जो बड़े सीरिस होते हैं कि भई हमें instructor grading लेकर जानी है और हमें AXI चाहिए हमें delta चाहिए AXI मतलब जो instructor I is for instructor तो जो कोर्स में एक या दो टॉप के होते हैं पूरे कोर्स में जो टॉप करते हैं उनको वापिस बुलाया जाता है कि अब तुम सिखाओ आर्मी में जो गुरु है ना जिसको हम civil में गुरु कहते हैं टीचर कहते हैं उसकी बहुत इज़त है फौज में और इज़त खोकली इज़त नहीं है खोकली इज़त नहीं है कि गुरु जी वैसी इज़त नहीं है मतलब कि उसकी appointment होती है उसकी posting होती है जो officer कोई call stop करता है उसकी instructor grading जो उसको मिलती है फिर वो आता है तो जो सिखाते है जो सिखाते हैं फौज में ना They are the best of the best. ये आपको एक बात समझे, मैं आपको background बता रहा हूँ पूरा. तो ये कारवाई शुरू हो गई है. और दिन भर cycle से जाना, cycle से एधर, cycle से उधर, ये सब बाइक शाइक तो थी भी है हमारे पास. जिनके पास बाइक थी बाइक से जाते थे, हम लोग धेरे-धेरे अपने cycle में पैडल मारके जाते थे. अच्छा, कभी-कभी इंदौर चले गए. क्योंकि महुका बाजार तो ऐसा कुछ था नहीं खास, लेकिन कभी-कभी इंदौर चले गए. तो इंदौर जाके बड़ा मजा आता था, क्योंकि कोई कहीं से आ रहा था, कोई कश्मीर से आ रहा था, कोई असम से आ रहा था, कोई कहीं से आ रहा था, और भाई हमें तो इतना idea था नहीं, कि होता क्या है, कैसे होता है, मतलब ये बड़े शहर को कई लोगों ने देखा न दोस्तों, आप सोचेंगे दिल्ली वाला लड़का है, जिंदेगी वाल दिल्ली, आप दिल्ली के लड़के को 6 मैने लाइन ओफ कंट्रोल में डाल दीजे, उसका इतना डिसोरियंटेशन होगा, कि जब वापिस दिल्ली आएगा न 6 मैने के बाद, उसको लगेगा पता नहीं कौन सी माया नगरी में आ गया, तो क्यों होगा हम लोग चले जाते थे वहाँ पर, इन दौर चलेगा एक घूमने के लिए, तो इन दौर को मिनी बॉम्बे भी कहते हैं, तो हमें पहली बार हमने वर्ट सुना, मिनी बॉम्बे, तो हमने खूब घूमा वहाँ पर सब कुछ, अच्छा, फिर हमारी भी चलूई यार कि हमें भी बाइक सी, हम बाइक खरी देंगे, तो मेरा एक दोस्त दौर करता था, उसके बारे में मैं बाद में बताऊंगा, बड मंदीप सिंग वैसी पग पहनता था, और खुब मतलब थोड़ा सा हेवी सेट था, और रमन की एक वेलविट की कंपनी थी, जिसका नाम था निरेंजन डेको फ्लॉक्स, और नरेला में उसका फैक्टरी हुआ करती की, तो हम तो ऐसी थे, मिटल टास फैमली के वही था हम में पैसे हमीर तो मैंने बोला ला भाई पैसे, तो उससे मैंने अपने दोस्ते कुछ बोरो करें पैसे, कुछ मेरे पास थे, और मैंने अपनी बाइक खरी दी, कावासा की बजाज मैंने बाइक खरी दी, ठीक है, अब कावासा की बजाज जो बाइक खरी दी, तो बाइक हमें इ गये बहाँ पर हैं। वो मेरे साथ पीछे बैठा बाली और शोरूम से बाइक निकाली और मैं डर के मारे बाइक चला रहा हूं, ठीकते ना टुक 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 फिर बाइक बंद हो रही है क्योंकि डर लग रहां नही बाइक है। यार उस यह मैं चलाता हूं उसने मेरी बाइक से मुझे उतार दिया तो पीछे बैठ फिर बाली बिल्कुल स्टाइल से ले गया तो हम लोग वापस आए फिर हमने बाइक में खूब मज़े मारे हमें तो वह चीजी हजम नहीं हो रही थी हमें कि हमारी बाइक आ गई तो यह बाइक सिर हो गया है और नयदेप्टी कमार्डबन कोई आया रहो है भी कौन आया है में पता ही नहीं था थी खिर किसी ने ओडूरती ख़बर सुनी खंने किसी से कि यह जो डिप्टी कमारडांट है ना जो इन्फंटरी स्कूल के आ रहे हैं । He is one Brigadier N.D. Jettly. मैंने बुले यार, यह नाम तो सुना हुआ लग रहा है, Brigadier N.D. Jettly, फिर मैंने पूछा किसी से, कि मैंने बुले बुले सर यह नाम क्यो आ हुए लग रहा है, तो मुझे बताए बेकूफ हे नाम इसले सुना लग रहा है क्योंकि ब्रिगेडिर एंडी जेटली है स्कमांडेट 17 कुमाओ यह तुमारी यूनिट के एक जमाने में CEO हुआ करते थे जब तुम पैदा भी नहीं वे थे फोज में तो बहुत सीनियर हैं अच्छा जी तो ब्रिगेडिर एंडी जेटली आया है और ब्रिगेडिर एंडी जेटली स्मार्ट बिलकुल ऐसी मुच है टना टन और कावोई हैट पैनते थे उनकी शौक तक कावोई हैट नहीं तो कावोई हैट पैनते थे और बड़े-बड़े काववाई बूट्स और अपनी जिपसी चलाके, खुद चलाते हैं जिपसी और ऐसे, तो अब मेरे उपर प्रेशर आ गिया, कि भाई मेरी यूनिट के सी-ओ, अब यहाँ पे ब्रिगेडियर बनके और यहाँ पे, you know, he's coming as number two in the infantry school, अब spotlight तो रहेगी, कि मेरे पल्टन का officer क्या आरकतने कर रहा है, इसकी performance कैसी है course में, इसका discipline कैसा है, जाहर सी बाता है, और infantry वाले तो वैसी थोड़ा सा OG टाइप के होते हैं, in the sense कि we are more particular, थोड़ा से दस्तूरी किसम के होते हैं, infantry वाले, और कुमाओ रेजिमेंट तो, खेर हमारी रेजिमेंट है मलमल के उपर पानी बहता है न, ये स्मूध बलकुर, चका चक, खुब मज़े मार रहे हैं हम लोग, एक सिंग ढाबा था, वहाँ पर जाके खाते भी दे, खाते पीते, ऐसी चब चल रहा था, and we were having a ball, एक बार क्या हुआ बीपीटी टेस्ट, बीपीटी टेस्ट होता है, ब के पिठ्ठू होगा, यहाँ पे साइड में नीचे पाउचे होंगे, पीचे पिठ्ठू होगा, वाटर बॉटल होगी, और दुनिया भर का ताम जाम, और उसके साथ आपको DMS बूट पहनके, एंकलेट शैंकलेट पहनके, और क्या अप लगा कि आपको भागना है, पूरा क पाली और चिनना, अच्छा ये तुनों पास हो जाते हैं, इनके लिए पास होना मुश्किल नहीं था, पास होना मेरे लिए भी मुश्किल नहीं था, क्योंकि तब तक मैं फिसिकली फिट हो चुका था, अकाड़मी से निकलते, सेकंड टर्म में तो मैं बिलकुल गोली बन मैं लेकिन क्या हुआ कि, यार, जी सी मकरा है जी, आरा, दिल तो बच्चा है, जी सी मकरा है जी, तो वही दिल में मकरा जी सी फिर से पैदा हुआ, मैंने दोनों को पीछे से पिठी पक्ड़ा, मैंने आराम से चैopt fulfil कंगें, कोई देख यह, हम तीनों आराम से पास हो जाते हैं हसते खेलते लेकिन मैंने इन दोनों को फेल करवा दिया अच्छा मैंने जब इन दोनों को फेल करवाया तो अब हुआ ये कि सामने वहां पर खड़े ऐसे बिगेडर एंडी जेटली अपने काबोई हैट पहनके और ऐसे देख रहे आँखे कि पूरा तो कूर्स पास हो गया ये तीन कौन है ये नलाइक जो फेल हो गए और बाली ने ऐसी गंदी नजरों सा मुझे देख और सिना ने मुझे बोला गुलू बेटा तूने तो मरवा दी आज अच्छा हम तीनों फिर मैं किया रहा हम तीनों पास हो जाते आराम से मैं त कि फिर पिट्टू इत्टू पीछे से पकड़े मैंने इनको भागने नहीं दिया जब मैंने भागने नहीं दिया तो फेल हो गए ये मेरे साथ हम तीनों फेल हो गए तो सबसे पहले बाली को बुलाया ब्रिगेडी रंडी जेटली के समने पेशी हो रही है अच्छा मैं विटायुक फ्रॉम तो बाली ने सलूट करा सोर सेकंड लेटन एस बाली फिर्स बटालियन दसिक लाइट इंविटरे ओके स्टेप साइट उसने बता गिया फिर गया सिना तो जब सिना गया तो सिना से पूचा विच यूनिट आई यू फ्रॉम से कि लेटन एपिस ना फो हुआ है काम यह ब्लड़ी जोका है काम यह एं यू वाट्यों नेम आई सट्सेट लेटन गौरव और यह एंड विच यूनिट दू दू इस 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 यूर्स मैंने मेरे मुझे रिकल गया सर्यों क्योंकि मुझे पता था उस अत्रव मों क्या कुछ नहीं बोला ब्रिगेटर इस इस्टम फॉज में फॉज इंडियन आर्मी नी बदली कि मेरी पल्टन खराब कैसे हो सकते है मेरी पल्टन का बंदा कैसे खराब हो सकता है मेरी पल्टन में ऐसा कैसे यूनो ने तो जानबूच के कर रहा था ना हम थोड़ना फेल हो रहे थे हम जानबूच के फेल हूए थे, क्योंकि हम मज़े आ रहे थे, चरवी चरवी थी हमें, तो हम उसमें फेलो गए, हमें साथ दिन BPT भगाई धूप में, वेदर उजो के, क्योंकि विंटर्स थे, लेकिन फिर भी विंटर्स में भी, दिन में तो दो फेरी में धूप हो जाती है, लंच के बाद, तीन बजे हम लोग भागते थे, जब बाकी सब लोग आराम कर रहे होते थे, तीन बजे मैं सिना और बाली BPT भाग रहे हैं, और जब भी BPT भागते हमें गालियां पढ़ती हैं, मुझे गालियां पढ़ती हैं, किस से गालियां पढ़ती हैं, सिना और बाली से, तो जब भी BPT भागते यह लोग मुझे गाली देते हैं एक दिन भागी गाली, दूसरे दिन गाली मैंने बहाँ लगा लेकिन फिर अपन दिनों को साथ रहने का मौका पहलेगा हम लोग कहां साथ रहेंगे हम लोग तो फिर अपनी एपनी उनोट चले जाएंगे आगे हम लोगों ने फिर इंफिंट्री का अपना जो कोर्स है, प्लाटून वेपन्स है, X, Y, Z, जो भी है, ये सब हमने अपने पूरे कम्प्लीट करें, और वो दिन आ गया, जो हम सोच रहे थे कि ना आए कि ये कोर्स खतम होने वाला है, ये कोर्स खतम होने वाला है, मेरे दिल से निकला मगराजी सी, अब तक मेरे पास अनुच सर का कॉल आया, अनुच सर ओफिशियर्ट कर रहे थे, अज एड्यूरेंट, ठीक है, उनका मेसेज आया, तो I called him, तो उनसे फोन पे बात हुई, ओ, लैंड लाइन फोन में होते हैं, तो मेरी सर से बात हुई, मैं जिसका नाम गरेवाल है, और गौरव है, वो तो हो गया, गैरी, जिसका नाम चौधरी है, या चौहन है, वो हो गया, चाउ, ठीक है, हाई चाउ, ये, फलाना तो इस तरीके से नाम तो, तो अनुच सर मुस्यक, अनुच सर मेरे जो सीनियर्ट है, who's now in the army, he's a full colonel, so, so, यार गैरी, सुल, अचा, गैरी, चॉइस हाई है, यार, कि, whether you want to go to commandos, or you want to go to haws, और, क्या करना है, कैसे करना है, तो, यार, ये, थोड़ा सा, ये, इशू है, यार, कि, मतलब, किस तरीके से ना, तू जाना चाता है, भी, चॉइस है, मैंने बोला, सब, चॉइस कैसे हो सकती है, इंफिंट्री वाला तो commando करता है, ये तो done है, कैरे, नहीं, यार, इस बार ना, choices आई है, और साल, दो साल के लिए, कुछ ऐसा चकर चला है, तब मुझे पता लगा, कि, ऐसा बोल दिया, कि, चॉइस होगी, अभी, शायद तो choice नहीं, अभी तो commando करना परता है, मन के अंद हाँ पर चलते हैं, कश्मीर में, मैंने लगा, क्या मज़े करेंगे, कश्मीर में, कैरे, अब सुन, कश्मीर में, वाजवान खाएंगे, कश्मीरी खाना है, वाजवान खाएंगे, दबाके, और स्की इंग सीखेंगे, वहां पर, we will learn how to ski, अरे, पार्टी होती है, पार्टी दिन रात रगड़ा होगा, हाइल्टिटूड वार्फेर स्कूल जाएंगे, हाइल्टिटूड वार्फेर स्कूल कहाँ पर होज, गुलमर्ग में है, टूरिस्ट अट्रैक्शन है यार, वहाँ पर कश्मीरियों के पास जाना है, कश्मीरी होटल में, वाजवान खाना है खतम हुआ मामला यहां पर और हम पहुंचे अपनी पल्टन, पल्टन पहुंचे और पल्टन पहुंचने के बाद एक बड़ा कांड हो गया, एक बहुत बड़ा कांड हो गया, यह मैं अगले एपिसोड में सुनाऊंगा कि क्या कांड हो गया, और हम किस तरीके से हाइल्टि वो अगले एपिसोड में मैं आपको बताऊंगा देखते रहिएगा दोस्तों ये वीडियो पसंद आये तो उसको लाइक करें आमारे चानल को सब्सक्राइब करें बेल आकन दबाना बिलकुन दूर भूलिएगा जहिंद वंदे मातरम भारत में तकीचे जहिसे अपिस सकते बिल्यों भारत में इंड़ते रहां वोँपनbons करें करें मैं में मैं विर जहिस्तों में पौल्चा देखते में प्र OT 투 मिल्चे आप्रन के लिए लिए रहां करें जहिसे लिए करें यह आज करें आमित वरो इसे के आमारní